वेलकम फ्रेंग्स, स्वागत है आपका अपने चैनल इंडियन कानून इन हिंदी में तो आज की वीडियो में हम मानी सुप्रीम कोट के द्वारा दिये गए एक लेटेस चेज्जमेंट के बारे में बात करेंगे जो की चेक बाउंस को लेकर आया है तो आएए जानते हैं क्या है ये पूरा मामला इस केस में कम्प्लेनिंट का कहना ये था कि उन्होंने एक्यूस्ट परसन को 3 लाक रुपे उधार दिये और उस उधारी की अवज में एक्यूस्ट परसन ने चेक दिया जब कम्प्लेनिंट ने ये चेक बैंक में लगाया तब उन्हें बता चला कि एक्यूस्ट परसन ने अपना खाता ही बंद कर दिया है और चेक बाउंस हो गया चेक बाउंस होने के बहुत से कारण होते हैं जैसे की सिगनेचर मैच नहीं होते कई मामलों में आपके खातों में पैसा नहीं होता या फिर कई मामलों में चेक में आवर राइटिंग होती है या फिर कई मामलों में एकाउंट ही क्लोस करवा दिया जाता है तो ऐसे में बहुत सारे रीजन होते हैं जिनकी वज़ा से आपके चेक का भुकतान नहीं हो पाता जब चेक बाउंस हो जाता है तो इसकी प्रक्तिया ये है कि सामने वाले व्यक्ति को एक legal notice advocate के द्वारा भेजा जाता है इस case में भी legal notice भेजा गया लेकिन accused person ने फिर भी पैसे नहीं दिये Complainant के द्वारा 138 NI Act के दहत मुकदमा दर्च किया गया अब lower court के सामने इसका trial चला इसमें accused person के द्वारा बोला गया कि Complainant का कहना है कि मैंने इनसे 3 लाक रुपे उधार लिये और चेक दिया ऐसा बिलकुल भी नहीं है और ऐसा कोई भी evidence on record नहीं है कि इन होने हमें 3 लाक रुपे दिये हूँ और accused person के द्वारा 3 लाक रुपे ले लिये गए हूँ इस बात को लेकर court में मना कर दिया गया और lower court ने देखा कि Complainant के द्वारा court में कोई भी evidence प्रस्तुत नहीं किये गए तो court ने accused person को बरी कर दिया इसके बाद Complainant पहुंचा हाई court में हाई court ने पूरे मामले की तथ्यों और परिस्तितियों को देखा तो कहा कि check bounce का जो मुकदमा होता है उसके अंतरगत ये अवश्यक नहीं है कि ये सिद किया जाए कि पैसे दिये गए है या फिर नहीं दिये ग अब accused person ने इस order को मानी सुप्रीम court में challenge किया और कहा कि मैंने कोई 3,00,000 रुपे उधार नहीं लिये हैं इसके इलावा उन्होंने ये भी बताया कि जो उनकी income tax return है उसमें भी 3,00,000 रुपे की कहीं कोई entry नहीं है उसके बाद income tax अधिकारी को court में examine करवाया गया जिससे ये clear हो सके कि ये 3,00,000 रुपे कहीं भी record पर नहीं आये हैं अब दूसरी party के द्वारा ये कहा गया कि उधारी के पैसे लेने के लिए किसी भी evidence की अफशक्ता नहीं है और ये भी कहा गया कि जो check bounce के cases होते हैं उसमें ये थाबित करने की अफशक्ता नहीं है कि हमने आपको पैसा उधार दिया है इसके इलावा ITR में भी तीन लाक रुपे mention हो ऐसा कोई जरूरी नहीं है Honorable Supreme Court ने दोनों ही parties को सुना और एक पुराने case का reference दिया जिसके अधार पर मानी Supreme Court ने कहा कि अगर आपने check दिया है तो check देते ही 138 NIE Act लागू हो जाता है ऐसे में मानी Supreme Court ने तीन सिधानत बताए पहला ये कि accused person अपनी तरफ से खुद कोई ऐसा evidence दे सकता है जिसके द्वारा ये साबित हो सके कि उसने तीन लाक रुपे नहीं लिये है दूसरा ये कि जो court है वो complainant के side भी rely कर सकता है और तीसरा ये कि कुछ ऐसे circumstances या फिर परिस्तितियां आप लाकर दें कि जो settled low है जैसे की check दिया है तो कुछ न कुछ देनदारी रही होगी उसका खंडन हो सके ये सिधान honorable Supreme Court के द्वारा बताये गए और मामले की तथ्यों और परिस्तितियों को देखते हुए Supreme Court ने accused person को बरी कर दिया इस judgment का link आपको वीडियो के description box में दिया गया है वहाँ पर जाकर आप इसे download करके पढ़ भी सकते हैं